आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी ये हैंडसम थे, पर्सनालिटी बहुत शानदार थी, इसके बावजूद फिल्म इंडस्ट्री में इनका करियर नहीं बन पाया। इनकी वजह से Salman का करियर बन गया, Salman बहुत बड़े स्टार बन गए, लेकिन इनका करियर सात फिल्मों में ही सिमट गया। इनके पिता फिल्म इंडस्ट्री से थे, उसके बावजूद ये इंडस्ट्री में बड़ा नाम नहीं कमा पाए और एक टाइम बाद वो लॉस्ट हीरोज की गिनती में आने लगे। बात करेंगे हैंडसम Actor जिन्हें हम fareb और Mehndi जैसी फिल्मों में देख चुके हैं, Faraaz Khan की। Faraaz Khan की जिंदगी से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Faraaz Khan मैंने प्यार किया में Salman वाला रोल करने वाले थे, क्यों Faraaz Khan को नहीं मिल पाई स्टारडम और कैसे एक फिल्म ने फराज के साथ-साथ उनके दो और फ्रेंड एक्टर्स का करियर बर्बाद कर दिया। Faraaz Khan की अगर बात करें तो Faraaz Khan Yusuf Khan के बेटे हैं, जिन्हें हम Zebisko के नाम से जानते हैं। amar akbar anthone में इनके पिता का वो किरदार काफी पॉपुलर हुआ था। इनके पिता इजिप्ट से इंडिया आए थे और यहाँ आकर फिल्म इंडस्ट्री में काम करना शुरू किया। फराज के पिता की डेथ 1984 में ही हो गई थी हार्ट अटैक के कारण, और उसके बाद अपने पिता के नक्शे कदम पर चलते हुए फराज ने भी फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिंग के लिए ट्राई करना शुरू किया। वो हैंडसम थे, उनके लुक्स बहुत अच्छे थे और पर्सनैलिटी भी दमदार थी। लीड हीरो वाला हर एक इंग्रेडिएंट उनके अंदर था, इसीलिए वो फिल्मों में लीड Actor के लिए ऑडिशंस दे रहे थे। इसी दौरान सूरज बड़जात्या मैंने प्यार किया फिल्म बना रहे थे। फिल्म के लिए बजट बहुत कम था, बड़े स्टार को लेने के लिए पैसे नहीं थे, इसीलिए वो नए फेस को ही इस फिल्म में लेना चाहते थे। तब Faraaz Khan ने मैंने प्यार किया के लिए ऑडिशन दिया। सूरज बड़जात्या को Faraaz Khan पसंद आए और Faraaz Khan मैंने प्यार किया के लिए सिलेक्ट भी हो गए। कुछ सीन्स की शूटिंग शुरू भी हो गई, लेकिन इसी बीच Faraaz Khan की तबीयत बिगड़ गई, उन्हें जॉन्डिस हो गया और वो बुरी तरह बीमार हो गए। सूरज बड़जात्या अपने इस प्रोजेक्ट को टाल नहीं सकते थे। फराज की बीमारी के चलते फराज बीमारी के बाद कब लौटेंगे ये भी क्लियर नहीं हो पा रहा था। सूरज बड़जात्या के पास कोई ऑप्शन नहीं था, उन्होंने फराज को रिप्लेस किया और उनकी जगह Salman खान को लिया। इस फिल्म ने Salman खान को Superstar बना दिया और जो फराज इस फिल्म से स्टार बन सकते थे वो स्ट्रगलर ही बनकर रह गए। फराज की जिद थी कि वो लीड Actor के रूप में ही काम करेंगे। यही कारण है कि जब फिल्म इंडस्ट्री में उन्हें फिरोज खान और संजय खान ने अपना असिस्टेंट बनने का ऑफर दिया तो फराज ने इस ऑफर को मना कर दिया, क्योंकि वो सिर्फ हीरो बनना चाहते थे। तभी Faraaz Khan को मिलती है फिल्म fareb. 1996 में ये फिल्म आई। fareb फिल्म से जितना भी फायदा होना था वो या तो Milind gunaji को हुआ या फिर सुमन रंगनाथन को हुआ। Faraaz Khan यहाँ पर बाजी नहीं मार पाए। इसी दौरान Faraaz Khan ने कुछ और फिल्में साइन की। उन्होंने जख्म फिल्म साइन की जो भट्ट कैंप बना रहा था, लेकिन बाद में इस फिल्म से वो रिप्लेस कर दिए गए। Faraaz Khan को इतनी फिल्मों से रिप्लेस किया जा रहा था कि वो सेल्फ डाउट में आ गए कि आखिर अच्छा दिखने के बावजूद, अच्छा काम करने के बावजूद मुझे फिल्मों से रिप्लेस क्यों किया जा रहा है। तब उन्हें सेल्फ डाउट हुआ और उन्हें लगा कि शायद वो हीरो बनने लायक है ही नहीं। यही कारण है कि करियर के इनिशियल स्टेज पे ही उन्होंने फिल्मों में नेगेटिव किरदार करने शुरू कर दिए। इस दौरान उन्होंने सुनील शेट्टी के साथ फिल्म की Prithvi, जिसमें वो विलेन बने नजर आए, और साथ ही Rani mukerji के साथ फिल्म की Mehndi, इसमें भी वो एक नेगेटिव किरदार में थे। Mehndi फिल्म से फायदा हुआ तो सिर्फ और सिर्फ Rani mukerji को, और Prithvi फिल्म की चर्चा हुई तो वो भी सुनील शेट्टी के लिए। यहाँ भी Faraaz Khan मात खा गए। इन दो फिल्मों से Faraaz Khan को फायदा तो नहीं हुआ, बल्कि नुकसान इतना हुआ कि हीरो फेस होने के बावजूद अब Faraaz Khan को कोई लीड Actor के रूप में लेना ही नहीं चाहता था। उन्हें सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव रोल्स मिल रहे थे, वो टाइपकास्ट हो गए थे। तभी डायरेक्टर बी सुभाष, जो डिस्को डांसर से स्टार बने थे, वो एक बार फिर से फिल्मों में ट्राई कर रहे थे। कम बजट की फिल्म थी और उन्होंने डिसाइड किया कि मैं एक बार फिर से डिस्को डांसर जैसा चमत्कार कर लूंगा, नए चेहरे लेकर मैं फिल्म बनाऊंगा, कहानी दमदार बनाऊंगा। उन्होंने फिल्म बनाई Dulhan banu mai teri. इसमें Faraaz Khan को लिया गया और एक्ट्रेस के रोल में दीप्ति भटनागर को लिया गया। दोनों ही नॉन पॉपुलर फेस थे। बी सुभाष ने ये फिल्म बना तो दी, लेकिन किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर ने इस फिल्म को खरीदा ही नहीं। यही कारण है कि फिल्म की रिलीज में भी बहुत प्रॉब्लम आई और बी सुभाष को अपने लेवल पर महज दो थिएटर्स में इस फिल्म को रिलीज करना पड़ा था। इससे Faraaz Khan का करियर पूरी तरह डैमेज हो चुका था। ये वो टाइम था जब Faraaz Khan के पास फिल्में नहीं थी और वो टीवी में काम कर रहे थे, लेकिन टीवी में भी इतना कुछ खास काम नहीं मिल रहा था। इसी दौरान ईयर 2005 आता है और Faraaz Khan एक फिल्म करते हैं। इस फिल्म का नाम है Chand bujh gay. Godhra train burning incident पर इस फिल्म को बनाया गया था और इस फिल्म को रिलीज करने में काफी दिक्कतें आई थी, क्योंकि फिल्म को गुजरात में बैन किया गया था। फिल्म के रिलीज के पहले बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी और क्योंकि ये एक बहुत ही सेंसिटिव मुद्दे पर फिल्म थी, इस फिल्म के ऊपर ये भी इल्जाम लगा कि दो कम्युनिटीज के बीच आग लगाने के लिए इस फिल्म को बनाया गया है। इस फिल्म को बहुत नेगेटिव रिस्पॉन्स मिला और इस फिल्म ने Faraaz Khan का करियर फिल्म इंडस्ट्री में ख़त्म कर दिया। नरेंद्र मोदी जो उस वक्त गुजरात के सीएम थे, उन्होंने गुजरात में इस फिल्म को बैन किया था। इस फिल्म में Faraaz Khan के अलावा आमिर खान के भाई फैसल खान और टीवी एक्ट्रेस शमा सिकंदर भी थी। इन तीनों का करियर इसी फिल्म के साथ बर्बाद हो गया और इसके बाद Faraaz Khan गायब से हो गए। इक्के दुक्के टीवी Serials उन्होंने किए, लेकिन इंडस्ट्री का करियर उनका खत्म हो गया था। यही वो टाइम था जब Faraaz Khan मुंबई छोड़कर बैंगलोर शिफ्ट हो गए और एक्टिंग छोड़कर वो म्यूजिक बनाने लगे, वो गाने लिखने लगे, म्यूजिक कंपोज करने लगे, गिटार के साथ काफी गाने गाने लगे। उनकी सिंगिंग काफी अच्छी थी और उन्होंने अपना एक बैंड टाइप माहौल बना लिया था सिंगिंग के लिए। फराज म्यूजिक एंजॉय करने ही लगे थे, वो फिर से बैंगलोर से मुंबई शिफ्ट होने की तैयारी कर ही रहे थे कि तभी जिंदगी ने उन्हें एक बार फिर से धोखा दे दिया। Faraaz Khan बुरी तरह बीमार रहने लगे, उन्हें न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर हो गया और इसके चलते वो बार-बार बीमार होते। 2020 में अक्टूबर महीने में खबर आई कि Faraaz Khan बुरी तरह बीमार हैं, उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया है, उनका इलाज चल रहा है, इलाज के लिए 25 लाख की ज़रूरत है और Faraaz Khan के पास इतने पैसे नहीं हैं। तब पूजा भट्ट ने, जो एक टाइम पर उनके साथ जख्म में काम करने वाली थी और जिनके साथ उनके अफेयर की खबरें भी आई थी, उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली और कहा कि Faraaz Khan को इलाज के लिए पैसों की ज़रूरत है, उसकी मदद करें। पूजा भट्ट ने खुद ने भी फाइनेंशियल हेल्प की और बाद में Salman खान, जो फराज की वजह से स्टार बने, उन्होंने Faraaz Khan की मदद की। उन्होंने हॉस्पिटल के जितने भी बिल्स थे वो पे किए। इतनी मदद के बावजूद Faraaz Khan जिंदा नहीं रह पाए। 4 नवंबर 2020 को खबर आई कि Faraaz Khan की डेथ हो गई है। वो 46 इयर्स के थे और अच्छी खासी ज़िंदगी जी सकते थे। म्यूजिकल करियर की शुरुआत उन्होंने की ही थी, बट शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। Faraaz Khan की फैमिली में उनकी एक बहन है जो मॉडलिंग करती है, उनका एक भाई है फहमान खान जो फिल्म इंडस्ट्री में ही काम करता है। इमली में उनके किरदार को काफ़ी पसंद किया गया था। तो यह है कहानी फिल्म इंडस्ट्री के उस Actor की जो एक Actor का बेटा भी था, हैंडसम भी था, अच्छी पर्सनालिटी भी थी, गुड लुक्स भी थे, उसके बावजूद वो इंडस्ट्री में नहीं चल पाया। आपको क्या लगता है Faraaz Khan क्यों इंडस्ट्री में बड़े स्टार नहीं बन पाए? साथ ही Faraaz Khan का कौन सा रोल आपको याद है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।